स्वागत है आप सबका हमारे चैनल Pranati IAS में। आज मैं आप सबको लेकर आया हूँ Bihar daroga का एक और नया सेट, जिसका पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से, जो है चावल का ब्राउन लीफ स्पॉट रोग किस कवक के द्वारा होता है? कवक मतलब फंजाई होता है, आप सब जानते होंगे। कवक मतलब फंगाई, जो लोग नहीं जानते हैं हिंदी इंग्लिश मीडियम वाले, कवक मतलब फंगाई। इनमें से चार ऑप्शन है, Melanospora linnei, Bipilus oryzae, Cercospora personata, Alternaria solani. मैं आपको बता दूं इसका आंसर होगा विपिलस ओराइजी। ठीक है, अब इसके बाद अगर आप ध्यान दें मेलानोस्पोरा लिनियाई क्या होता है, ये जो मेलानोस्पोरा है ये किस बीमारी को दर्शाता है? तो ये होता है तीसी का रस्ट। तीसी आप लोग जानते होंगे, तीसी का रस्ट नामक एक रोग होता है पौधों में, तीसी पौधे में, उसी उसी बीमारी का ये कवक है, तीसी का रस्ट। ठीक है, विप्लसपो विपलेसिस और आईजी आपको चावल का ब्राउन लीफ स्पॉट हो गया, कहने इंग्लिश में बोले तो rice brown leaf spot disease. और सर्कोस्पोरा पर्सोनाटा होता है मूंगफली, मूंगफली जिसको हम लोग बादाम भी कहते हैं, मूंगफली का हिक्का रोग, सॉरी टिक्का रोग, मूंगफली का टिक्का रोग, इंग्लिश में बोले तो ground nuts tikka disease, ground nuts tikka disease. Alternaria solani बहुत फेमस है, ये आलू में होता है और इसको कहते हैं आलू का अंगमारी रोग, आलू का अंगमारी रोग, ये बहुत फेमस है ऑल्टरनेरिया सोलेनी, और ये हर एग्ज़ाम में लगभग पूछा जाता है, काफ़ी हिट क्वेश्चन है आलू का अंगमारी रोग जो होता है ऑल्टरनेरिया सोलेनी। चलिए आगे बढ़ते हैं। विश्व का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा चिड़ियाघर है क्रूजर नेशनल पार्क, कभी कभी इसको क्रूगर भी कहते हैं, क्रूगर। ये आपको साउथ अफ्रीका में है, क्रूगर कहाँ है? साउथ अफ्रीका। ठीक है, ये विश्व का सबसे बड़ा है। और कोलंबिया चिड़ियाघर का बात करें तो ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा है, सेकंड। चिड़ियाघर अलीपुर जो है, चिड़ियाघर अलीपुर ये भारत का सबसे बड़ा है, भारत का सबसे बड़ा, भारत का सबसे बड़ा है। और बर्लिन जूलॉजिकल गार्डन जो है ये जर्मनी में है और ये भी काफ़ी बड़ा और काफ़ी सुप्रसिद्ध चिड़ियाघर है। ठीक है, आगे बढ़ते हुए पटना कलम चित्रकला से संबंधित निम्नलिखित में से कौन चित्रकार हैं? तो आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से सेवक राम जो है ये आपको सुप्रसिद्ध पटना कलम के चित्रकार हैं। और जहाँ तक ठीक है, बाकी हुलास लाल, ईश्वरी प्रसाद ये सब नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हुए, सॉरी, ये जो पटना कलम चित्रकला संबंधित निम्नलिखित में कौन चित्रकार है, इसका आंसर आपको होगा इनमें से सभी, इनमें से सभी, जिसमें आपको सेवक राम जो है इनकी एक अलग स्थान है, ये सबसे ज़्यादा फेमस है, सबसे ज़्यादा फेमस सेवक राम। ठीक है, ये सबसे अधिक और सबसे सुप्रसिद्ध चित्रकार हैं। कौन? सेवक राम। शेर शाह सूरी और नूहानी पठान के बीच युद्ध बिहार के किस जगह पे हुआ था? ठीक है, तो ये जो शेर शाह सूरी और नूहानी पठान के युद्ध हुआ तो सूरजगढ़ा में हुआ था। कहाँ? सूरजगढ़ा। सूरजगढ़ा आपको मुंगेर के पास है, मुंगेर जिले के पास है। और सासाराम में तो आपको शेर शाह सूरी की राजधानी ही थी। जहांगीरपुर ये आपको पटना और वैशाली के रास्ते में पड़ता है और रोहतासगढ़ से इसका कोई संबंध नहीं। ठीक है, चलिए, भीमनगर बराज की नींव किसने रखी? काफ़ी सुप्रसिद्ध क्वेश्चन है। भीमनगर बराज, भीमनगर बराज, ठीक है, ये भीमनगर बराज जो है इसकी नींव रखी गई थी उन्नीस सौ उनसठ में। ठीक है, और अगर पूरा डेट हम लोग ध्यान दें तो तीस चार उन्नीस सौ उनसठ, ठीक है, तीस अप्रैल उन्नीस सौ उनसठ। किनके द्वारा? तो ये रखा गया था नेहरू जी और तत्कालीन नेपाल नरेश, दोनों ने मिलकर इसकी नींव रखी थी, नेपाल नरेश। ठीक है, इसके साथ ही किस नदी पर रखा गया था, कभी-कभी ये भी पूछ सकता है। तो ये जो है कोसी नदी पर बनाया गया था, भीमनगर बाराज कोसी नदी पर बनाया गया था। ठीक है, और एक और बात, इसकी निर्माणकर्ता कंपनी कौन है, ध्यान दीजिएगा थोड़ा, क्योंकि निर्माणकर्ता कंपनी आजकल बहुत पूछती है। तो निर्माणकर्ता कंपनी जो थी आपको जोशफ, जोशफ नामक एक कंपनी थी। ठीक है, इसके साथ ही उन्नीस सौ उनसठ में न्यू रखा गया, लेकिन ये बन के तब कब तैयार हुआ, तो ये हुआ उन्नीस सौ पैंसठ में। ठीक है, और उन्नीस सौ पैंसठ के चौबीस सॉरी उनतीस अप्रैल, ठीक छः साल बाद, ध्यान दीजिएगा, ठीक छः साल बाद उन्नीस सौ पैंसठ में इसका उद्घाटन किया गया। किनके द्वारा? तब तक आप जानते होंगे उस टाइम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू हट चुके थे, तो आ कौन आ गए थे? शास्त्री जी, लाल बहादुर शास्त्री और तत्कालीन नेपाल नरेश के द्वारा इस इसका उद्घाटन किया गया था चौबीस सॉरी उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ पैंसठ को, ठीक छः साल बाद। चलिए, पटना के मोइनुल हक स्टेडियम की क्षमता कितनी है? तो पटना के मोइनुल हक स्टेडियम की क्षमता मात्र पच्चीस हज़ार है, ना ज़्यादा है ना कम है, लेकिन इसको कम ही हम लोग कहेंगे, ठीक है। और पटना मोइनुल हक स्टेडियम में दो इंटरनेशनल ओडीआई मैचेस, दो इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय मैच भी खेले गए। पहला खेला गया है 1996 में Sri Lanka versus Zimbabwe, Sri Lanka versus Zimbabwe, Z M मतलब जिम्बाब्वे। दूसरा वर्ल्ड कप मैच था कीनी 1996 में ही कीनिया वर्सेस जिम्बाब्वे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजेंद्र नगर स्थित पटना मोइनुल हक स्टेडियम। पटना स्थित रिजवान कैसल के निर्माणकर्ता मालिक कौन थे? रिजवान कैसल सुप्रसिद्ध जगह है। इसका निर्माण, इसका निर्माण सैयद हसन इमाम जो सुप्रसिद्ध एडवोकेट थे, और इनका इसका निर्माण 1910 ईस्वी में किया गया था रिजवान कैसल का। आगे बढ़ते हैं, किस विदेशी यात्री ने पटना को जमीतुल हिंद कहा था? तो ये जमीतुल हिंद कहने वाले मुल्ला बहानी थे, जो कि एक ईरानी शासक थे, जो कि एक ईरानी शासक थे, सॉरी ईरानी यात्री थे, सॉरी ईरानी यात्री थे। शादी के दूसरे दिन से चतुर्थी तक दिन के भोजन के समय गाए जाने वाले गीत को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको महुआ गीत कहते हैं हम लोग, महुआ गीत। ये मिथिला में सुप्रसिद्ध है और बाकी कल्चर में भी काफ़ी फेमस है, लेकिन ये मिथिला में कुछ ज़्यादा ही फेमस है, ठीक है। आगे बढ़ते हुए, बिहार का कौन सा स्थल परमहंस लक्ष्मीनाथ गोस्वामी नामक संत की कर्मस्थली के रूप में विख्यात है? तो यह है बनगांव। बनगांव परमहंस लक्ष्मीकांत गोस्वामी नामक संत की कर्मस्थली के रूप में विख्यात है बनगांव। लाल स्क्वाड नामक उग्रवाद का समर्थक दल कौन था? उग्रवाद, उग्रवाद बीच के पीरियड में काफ़ी फेम प्रचलित हुआ और उग्रवाद काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हुआ करते थे। उनमें आपको लाल स्क्वाड काफ़ी फेमस था और इसका जो समर्थक दल था वो पार्टी यूनिटी थी, ठीक है, पार्टी यूनिटी। गुनावा जी नामक जैनियों का प्राचीन मंदिर बिहार के किस जिले में है? तो ये नवादा जिले में है, गुनावा जी, ठीक है, नवादा जिले में है। कल्याणी मेला बिहार के किस जिले में मनाया जाता है? तो कल्याणी मेला कटिहार जिले में मनाया जाता है मुख्य रूप से। और ये कल्याणी मेला आपको कार्तिक पूर्णिमा, कार्तिक पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है, जो नवंबर महीने में होता है कार्तिक पूर्णिमा एक लमसम। और ये ग्यारह दिनों तक मेला लगता है। कितने दिन? ग्यारह दिन।
ग्यारह दिन। चलिए, बिहार विधान परिषद की पहली महिला सभापति कौन थी? तो पहली महिला सभापति आपको राजेश्वरी देवी जी थी। पहली महिला सभापति राजेश्वरी देवी जी थी। राबड़ी देवी मुख्यमंत्री थी, ठीक है। और सीता देवी, निर्मला देवी आपको क्या लगता है? सीता देवी, महिला देवी मिथिला चित्रकला की फेमस चित्रकार थी। आगे बढ़ते हुए, निम्नलिखित में से कौन सा समाचार पत्र दरभंगा महाराज द्वारा स्थापित था? तो यह आपको आर्यव्रत था, आर्यव्रत, जो कि 1941 में दरभंगा महाराज द्वारा स्थापित किया गया था और यह हिंदी भाषा का था, हिंदी भाषा का था, ठीक है, 1941 में। सर्वप्रथम किसने दिल्ली सल्तनत के शासक ने, दिल्ली सल्तनत के शासक ने द्वाब गंगा जमुना के बीच का क्षेत्र में लगान की वृद्धि का आदेश दिया? किसने दिया? तो ये दिया अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी ने दिया। तांबे का जीतल नाम से प्रसिद्ध मुद्रा प्रणाली किस दिल्ली सल्तनत के शासक ने शुरुआत की थी? इल्तुतमिश ने किया, जो कि आपको गुलाम वंश स्लेव डायनेस्टी के थे। और इन्होंने तांबे के जीतल के साथ साथ चांदी का टंका भी शुरू किया। चा-, तांबे के सिक्के को जीतल बोला जाता था और चांदी को टंका बोला जाता था, टंका, ठीक है, टंका। तख्ते ताऊस मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक कौन था? तो मोहम्मद शाह रंगीला। और प्रथम कौन था? तो शाहजहां। और शाहजहां ने ही तख्ते ताऊस मयूर सिंहासन बनाया। और ये तख्ते ताऊस को लेके भाग गए कौन? नादिर शाह। कब भाग गए? कब भाग गए? 1438 में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हुए, सहायक संधि प्रणाली किसने शुरू की? सहायक संधि प्रणाली जिसको हम लोग सब्सिडरी अलायंस भी कहते हैं, सब्सिडरी अलायंस। और ये सबसे पहले आपको वेलेजली शुरू किए, तो वेलेजली ये अपने सब्सिडरी अलायंस के चलते ही काफ़ी फेमस हुए, ठीक है। और इसका जो आइडिया था कि सब्सिडरी अलायंस होता क्या है, नहीं होता है, कौन दिया था? Alfred Loyal. Alfred Loyal, वो इनके लिए बहुत लॉयल भी थे। अल्फ्रेड लॉयल ने वेलेजली को दिया कि भाई आप ये सहायक संधि प्रणाली लगाइए। सहायक संधि प्रणाली को सबसे पहले कौन सा राज्य अपनाया? अवध अपनाया था, ठीक है, अवध अपनाया था। किंतु संशोधित एक सब्सिडरी अलायंस है एक कुछ दिन बाद संशोधित, तो संशोधित में आपको हैदराबाद, हैदराबाद रियासत सबसे पहले अपनाया था, ठीक है। चलिए, भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है? लॉर्ड चार्ल्स मेटकॉफ को कहा जाता है और इन्होंने 1835 में भारतीय प्रेस मुक्तिदाता अठारह मतलब भारतीय प्रेस से मुक्ति हटा लिया। ठीक है, चलिए। बॉम्बे क्रॉनिकल का प्रकाशन किनके द्वारा किया जाता है? तो ये किया जाता था आपको फिरोज शाह मेहता के द्वारा। किसके द्वारा? फिरोज शाह मेहता के द्वारा। और ये फिरोज शाह मेहता का जो पीरियड था वह लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के समय का था। ये आपको बॉम्बे क्रॉनिकल का जो प्रकाशन होता था इसी वक्त में होता था, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय का पीरियड क्या था? एक लमसम 1910 से 1916 तक। कांग्रेस के लोग पदों के भूखे राजनीतिज्ञ, यह कथन किसके द्वारा दिया गया था? नहीं पता चल रहा है ना, ये दिया गया था बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा। थोड़ा आश्चर्यजनक है लेकिन ये कथन उनके द्वारा ही दिया गया था। चलिए, भारत में होम रूल लीग की स्थापना एनी बेसेंट ने किस स्थल पर किया? तो ये अड्यार पे किया। अड्यार, अड्यार कहाँ है? अड्यार है तमिलनाडु में। और कब किया था? 1916 में किया था। कब किया था? 1916 में। प्राचीन इतिहास में किस प्रसिद्ध शासक को लिबरेटर के नाम से जाना? लिबरेटर मतलब लिबरेटर थे आपको चंद्रगुप्त मौर्य को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये यूनानियों यानी अलेक्जेंडर, सिकंदर जैसे महान शासक को भगाने में सफल हुए थे, इसलिए इनको लिबरेटर कहा जाता है, लिबरेटर। भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? तो भारत का शेक्सपियर आपको कालिदास को कहा जाता है, ठीक है। और ये कालिदास का जो पीरियड था वो कब था? तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के समय में थे, जो आपको गुप्त वंशीय थे। गुप्त वंशीय, चंद्रगुप्त द्वितीय भी कभी-कभी लोग कह देते हैं। प्रसिद्ध रचना का भारवी किस राजा के दरबार में निवास करते थे? वो पल्लव वंशीय सिंह वंशु सिंह विष्णु के दरबार में निवास करते थे, ठीक है। और ये पल्लव वंश के संस्थापक भी आपको सिंह विष्णु ही थे। कारकोट वंश की स्थापना किसने की थी? कारकोट वंश की स्थापना आपको दुर्लभ वर्धन ने की थी, ठीक है, दुर्लभ वर्धन ने। लीला लीलातादित्य पे चर्चा करें तो लीलाता लीलातादित्य आपको कारकोट वंश के सबसे सुप्रसिद्ध और सबसे शक्तिशाली राजाओं में से एक थे। लक्ष्मण सेन आपको सेन वंश के थे, अवंती वर्मन आपको उत्पल वंश के संस्थापक थे, ठीक है। कारकोट वंश आपको कश्मीर का राजवंश है। कश्मीर के राजवंश पे आजकल क्वेश्चन काफ़ी अधिक आ रहे हैं। एक तो कश्मीर काफ़ी आजकल फेमस हो गया है 370 धारा हटाए जाने के कारण, ऐसे भी कारकोट वंश काफ़ी फेमस हुआ करता है।
सोलह जनपदकालीन कंबोज राजा की राजधानी क्या थी? कंबोज राजा की राजधानी आपको हाटक थी, सॉरी हाटक थी, ठीक है। और हाटक का एक और नाम है, नहीं पता है आप लोगों को तो बता देते हैं, राजपुर। राजपुर है हाटक राजधानी। और पैठन किसकी है? पैठन किसकी है? पैठन अस्मक, अस्मक, ठीक है। कंबोज राज्य जैसे था उस तरह अस्मक राज्य था। एक बार पैठन आपको सातवाहन वंश का भी था, पैठन या प्रतिष्ठान जिसको कहते हैं, ठीक है। और आपको ये अस्मक का भी था। चेदी, चेदी वंश का विराट नगर था, ठीक है, जिसको चेदी वंश का भी मिथिला वंश भी कहा जाता है। और ये शक्तिमती, शक्तिमती जो है, सॉरी शक्तिमती चेदी वंश है। मत्स्य वंश आपको विराट नगर, मत्स्य वंश, ठीक है, मत्स्य वंश की राजधानी विराट नगर है, जिसको मिथिला वंश भी कहते हैं, ठीक है। अनिषेक फलन, अनिषेक फलन यानी पार्थेनोकार्पी का उदाहरण निम्नलिखित में से कौन सा फल है? पार्थेनोकार्पी में क्या होता है कि बिना जाइगोट का ही डेवलपमेंट हो जाता है फ्रूट्स का। कैसे पॉसिबल है? ये पॉसिबल है। अगर आप ध्यान दें, इसका आंसर तो आपको केला है, ठीक है, केला में बीज नहीं होता है। आप ध्यान देंगे तो आपको बीज नज़र नहीं आएगा, नहीं आएगा, सच में नज़र नहीं आएगा। आप एक बार कभी आ, केला को ध्यान से देखें, छोटा छोटा जो होता है आपको बीज नज़र नहीं आता पार्थेनोकार्पी का, यही खास बात होता है। और बिना निषेचन यानी बिना जाइगोट फॉर्मेशन के इसमें आपको हो जाता है, ठीक है। और इसके साथ पपीता में भी होता है, पपीता, पपीता में बीज होता है, ठीक है। लेकिन आप जो उसका फ्रूट्स देखेंगे जो ऑरेंज कलर का लगभग होता है, उसमें कुछ नहीं रहता है। अंगूर में भी नहीं होता है। तो अनानास में ये पौधे जो होते हैं बिना निषेचन, निषेचन कहने का मतलब आपको होता है बिना, आपको निषेचन मतलब बिना जाइगोट फॉर्मेशन के डेवलपमेंट हो जाता है पार्थेनोकार्पी, ठीक है। आगे बढ़ते हुए संग्रथित फल, कंपोजिट फ्रूट्स का उदाहरण क्या है? कंपोजिट फ्रूट्स मतलब एक फ्रूट नहीं होगा, हज़ार फ्रूट होंगे, दस हज़ार फ्रूट होंगे, पाँच सौ फ्रूट होंगे, इस तरह से। आप कटहल देखें, कटहल में एक फ्रूट नहीं होता, बहुत सारा फ्रूट होता है, ठीक है। संग्रथित फल उसी को कहते हैं। मतलब आप कटहल से अच्छा आप आ, अंजीर देखिए, फीग जिसको कहती है, मलबरी, शहतूत, ये सब में देखिए कई सारे छोटे छोटे फल होते हैं, लगेगा कि अरे बहुत सारे अमाउंट है, बहुत सारे अमाउंट है, ठीक है। तो इसमें आपको आंसर कटहल भी होगा, फीग भी होगा, मलबरी भी होगा, और इसलिए आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। आगे निम्नलिखित में से कौन सा चमगादड़ द्वारा परागण, परागण विधि मतलब पॉलिनेशन, कैरिंग ऑफ एंथर, जो सीड्स होता है, पॉलन सीड्स, एंथर नहीं, पॉलन सीड्स, एंथर पे रहता है, पॉलन सीड्स को ले जाता है, ठीक है। आपको स्टिग्मा तक, स्टिग्मा पे डाला जाता है। कहाँ से उठाता है? मेल के एंथर से उठाता है, ठीक है, एंथर, वहाँ पे आपको पॉलेंस रहता है, और यही पॉलेंस आगे जाके आपको कहाँ डालता है? स्टिग्मा पे, और वही स्टिग्मा से नीचे कहाँ आ जाता है? स्टाइल में आ जाता है, और स्टाइल से ओव्यूल, और फिर फर्टिलाइजेशन होता है, फिर नया फ्रूट का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। तो इसको कायरोप्टेराइफालिस कहते हैं। एक चमगादड़ अभी बहुत पूछ सकता है कोरोना की वजह से, ठीक है, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, कायरोप्टेरोफाइलस कहते हैं। जहाँ तक बात रहा मेलेकोफाइलस, तो ये घोंघा, जिसको हम लोग स्नेल कहते हैं इंग्लिश में, स्नेल, स्नेल के द्वारा परागण या पॉलिनेशन विधि होता है। ऑर्निथो, ऑर्निथोलॉजी भी होता है, ऑर्निथोलॉजी से आप समझ रहे हैं बर्ड्स, चिड़ियों के द्वारा। एंटीमो, इंसेक्ट्स, इंसेक्ट्स के द्वारा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा शैवाल एल्गी समुद्री सलाद के नाम से भी जाना जाता है? समुद्री सलाद, एल्गी बहुत फायदेमंद होता है खाने में, आप लोग ध्यान दें। उनमें से एक उल्वा भी होता है, ठीक है, युलवा जिसको कहते हैं। इथाइलिन की खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन थे? इथाइलिन की खोज बर्ग ने की थी, ठीक है। इथाइलिन आपको, इथाइलिन जो फल पकाने, कार्बाइड जिसको हम लोग कहते हैं आम शब्दों में कार्बाइड, वो कार्बाइड आपको इथाइलिन का ही बना होता है, ठीक है, इथाइलिन का ही बना होता है, वो फल पकाने का काम करता है, राइपनिंग ऑफ फ्रूट्स का काम करता है, ठीक है। बाकी रहा डार्विन, डार्विन ने ऑक्सिन्स नामक एक प्लांट हार्मोन की खोज की थी। कज़न और एलिफकोट भी काफ़ी फेमस साइंटिस्ट हुआ किया। मूत्र में किस हार्मोन की उपस्थिति से गर्भाधारण की जांच की जा सकती है? एच सी जी हार्मोन की वजह से। H C G hormone human chorionic, human chorionic gonadotropin, ठीक है, ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन की वजह से गर्भधारण की जांच की जा सकती है। और एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन ये आपको डेवलपमेंट ऑफ मैमरी ग्लैंड्स, और एस्ट्रोजन आपको फीमेल बॉडी में पाया जाता है। रिलैक्सिन्स बच्चे के जन्म टाइम में रिलीज होता है। ये क्वेश्चन एक बार और आया है और शायद मैंने आपको बताया भी है, ठीक है। प्रोटीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किस वैज्ञानिक ने किया था? तो ये जे बर्जूलियस ने किया था, जे बर्जूलियस, ठीक है। और डार्विन, लेमार्क, ऑल्टमैन, ऑल्टमैन ने माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज की थी, यह जान लीजिए। और लेमार्क ने आपको माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, और लेमार्क लेमार्किज्म है, डार्विन का डार्विनिज्म है। और डार्विन और लेमार्क का इतना आ, क्या बोलते हैं, इतना योगदान है जीव विज्ञान के क्षेत्र में कि एक छोटे से मोबाइल में व्याख्या नहीं की जा सकती है। पर चलिए, बर्जूलियस का आपको प्रोटीन का सब, प्रोटीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया, ऑल्टमैन ने माइटोकॉन्ड्रिया का खोज किया।
किस विटामिन की कमी से जनन शक्ति रिप्रोडक्टिव <clears throat> ability में कमी हो सकती है? तो विटामिन ई। इसीलिए विटामिन ई यानी आलमंड्स खाने के लिए काफ़ी खाया जाता है। सबसे ज़्यादा विटामिन ई इसी में पाया जाता है। बादाम का दूध, बादाम का दूध आप लोग रिलेशन बना सकते हैं बादाम के दूध का पीने के वजह का। निम्नलिखित में से कौन एंटीबायोटिक्स का उदाहरण नहीं है? एंटीबायोटिक्स हमेशा खुद एंटीबायोटिक्स खा लो ठीक हो जाएगा, एंटीबायोटिक्स खा लो ठीक हो जाएगा। तो इनमें से आपको पेनिसिलिन एंटीबायोटिक है, टेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक, क्लोरोमाइसिटिन एंटीबायोटिक, लेकिन पैरासीटामोल एंटीबायोटिक नहीं है। पैरासीटामोल जो है वो एनाल्जेसिक्स है, एनाल्जेसिक्स, ठीक है ना। तो कभी अब बुखार हो तो पैरासीटामोल नहीं खाइएगा, ठीक है। एनाल्जेसिक्स मतलब पेन रिलीफ करता है, पेन जहाँ किसी भी अंग में दर्द हो तो पेन रिलीफ का काम करता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा आपसे। सर्वाधिक भारी धातु कौन है? सर्वाधिक भारी धातु ऑस्मियम है। इसमें आप लोग अगर कभी ये सब पढ़े होंगे प्लस एट इसका वो होता है बैलेंसिंग नंबर, थोड़ा यूनिक है ऑस्मियम। अनुमानतः गाय के दूध का पीएच क्या होता है? गाय का दूध जो होता है काफ़ी एसिडिक होता है, क्योंकि काफ़ी अधिक अमाउंट में लैक्टिक एसिड पाया जाता है, इस वजह से गाय का दूध आपको पीला पीला भी नज़र आता है, पीला। और इसका पीएच का अनुमानतः सिक्स पॉइंट फाइव होता है, वो गाय दर गाय पे डिपेंड करता है, ठीक है। जो ज़्यादा पौष्टिक आहार लेती है उसका सिक्स पॉइंट सिक्स भी हो सकता है, जो कम लेती है उसका सिक्स पॉइंट टू भी हो सकता है। एक एवरेज सिक्स पॉइंट फाइव है, आपको सिक्स पॉइंट फोर भी आए, सिक्स पॉइंट टू आए, सिक्स पॉइंट वन आए, आप कोई भी देंगे सही होगा। एक दुकानदार अपने क्रय मूल्य से चालीस प्रतिशत अधिक पर अपने माल को अंकित करता है और अंकित मूल्य पर पच्चीस प्रतिशत की छूट देता है, तो उसका लाभ या हानि प्रतिशत कितना होगा? वस्तु का क्रय मूल्य हम लोग मान लेते हैं सौ रुपया, ठीक है, सौ रुपया। अब आ गया कि जैसे सौ रुपया में आया तो अंकित मूल्य कितना हो जाएगा, एक सौ चालीस हो जाएगा। अब हमको निकालना सेलिंग प्राइस, विक्रय मूल्य, सेलिंग प्राइस यानी एस पी हम लोग लिख लेते हैं, तो एक सौ चालीस और पच्चीस प्रतिशत का डिस्काउंट तो सेवेंटी फाइव बाई बटा सौ, ऐसे ऐसे कट गया, काटने तो आप लोग को आता ही होगा। ये कट गया ऐसे सात से, ये कट गया आपको पाँच से, ये कट गया आपको पच्चीस से, तो पच्चीस से तो कितना होता है, एक सौ पाँच होता है, ठीक है, एक सौ पाँच आ गया एस पी। अब लाभ निकाल लेंगे, लाभ कितना का हो गया, एक सौ पाँच माइनस सौ हो गया पाँच, तो आपको लाभ प्रतिशत वही हो जाएगा, लाभ प्रतिशत पाँच प्रतिशत हो जाएगा, यानी पाँच प्रतिशत का लाभ हुआ है।
चलिए, पंद्रह हज़ार की राशि को सोलह वर्ष, सोलह प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि चक्रवृद्धि ब्याज कंपाउंड इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट को चक्रवृद्धि ब्याज कहते हैं, पर उधार दिया जाए। दूसरे वर्ष से तीसरे वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज में क्या अंतर है? ठीक है, इसका सिंपल करते हैं। एक वर्ष के लिए हो गया पंद्रह हज़ार, ठीक है, दूसरे वर्ष में हम लोग बढ़ा देंगे सिक्सटीन परसेंट है, तो पंद्रह हज़ार का सिक्सटीन परसेंट कितना हो जाएगा, चौबीस सौ। फिर हम लोग कर देंगे तो ये हो जाएगा आपको थ्री एटी फोर, ठीक है, सेकंड वर्ष के लिए। पहला वर्ष का आया चौबीस सौ, चौबीस सौ, हाँ, दूसरे वर्ष का आया थ्री एटी फोर, ठीक है। फिर तिबारा करेंगे तीसरे वर्ष के लिए तो ये आ जाएगा sixty one point four four, कितना आ जाएगा, sixty one point four four. तो दूसरे वर्ष का हो गया थ्री एटी फोर, पहले वर्ष का हो गया ट्वेंटी फोर हंड्रेड और तीसरे वर्ष का हो गया इकसठ दशमलव चार चार, इकसठ दशमलव चार चार। अब हम लोग को क्या करना है, ये थ्री एटी फोर और थ्री एटी फोर और plus sixty one point four करना है। Three eighty four plus three eighty four plus sixty one point four four क्या आ जाएगा, eighty one sorry eight two point eight two nine point four four, ठीक है। अब हम लोग अंतर निकाल लेंगे, eight two nine point four four किसको माइनस कर देंगे, इस थ्री एटी फोर को कर देंगे। इस थ्री एटी फोर को माइनस करने के बाद आपको four four five point four four मिल जाएगा और आपका आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। चलिए, अमन की आय अभिषेक की आय से पचास प्रतिशत अधिक है। यदि अमन की आय में चालीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है और अभिषेक की आय में नब्बे प्रतिशत की वृद्धि हुई है तो उनकी संयुक्त आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? मान लीजिए अभिष अमन की अभिषेक की आय है सौ रुपया, सॉरी ओहो, अभिषेक की आय है सौ रुपया, ठीक है, अमन की ये है मान लीजिए डेढ़ सौ रुपया, ठीक है। अब अमन और अभी की अभिषेक की आय में क्या हो जाएगा, रेशियो हो जाएगा three is to two, simple, ये तो करना जानते ही हैं। अब इसमें कितना हुआ है, अमन की आय में चार चालीस प्रतिशत, तो थ्री इंटू फोर्टी प्लस उसमें उसका टू रेशियो था तो टू इंटू नाइन्टी, और दोनों का कंबाइंड क्या हो जाएगा फाइव इंटू एक्स। ये एक्स हम लोग को फाइंड करना है और एक्स का वैल्यू आपको आ जाएगा थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड आ जाएगा। अब दोनों का ऐड करेंगे तो एक्स का वैल्यू कितना परसेंटेज हो जाएगा, परसेंटेज आप ध्यान दीजिएगा सिक्सटी परसेंट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हुए ए बी और सी की दक्षता का अनुपात five is to three is to eight है। वे एक कार्य को साथ मिलकर तीस दिनों में पूरा कर सकते हैं। ए और बी ने मिलकर बीस दिनों तक कार्य किया, बाकी बचे कार्य को सी अकेले कितने दिनों में पूरा करेगा, ठीक है। ए का है फाइव, बी का है थ्री, सी का है एट।
ठीक है, रेशियो सिंपल है। माना माना सी अगले अकेले डी, डी मतलब डी या एक्स भी मान सकते हैं, डी दिनों में पूरा करता है कार्य को, ठीक है। तो अब इसको कुछ इस तरह से इक्वेशन बनेगा, एट इंटू ट्वेंटी, ठीक है, ए और बी मिलकर किया और दोनों को ऐड कर दिया, दोनों के रेशियो को ए और बी को, eight into twenty plus eight सिर्फ सी का इंटू डी या एक्स जो आपको मानना है, इन इक्वल टू सोलह, सोलह, ठीक है, <clears throat> सोलह हुआ और सोलह इंटू कितना है तीस, तीस, सोलह क्योंकि पूरा रेशियो इसलिए सोलह। जैसा अभी पीछे पिछले क्वेश्चन में किया था ना अमन अभिषेक वाले में, उसी तरह सोलह इंटू थर्टी। अब इक्वेट कर देना है, इक्वेटिंग सिंपल है, आपको आ जाएगा eight into D is equal to three twenty, तो डी का वैल्यू कितना आ जाएगा चालीस दिनों में पूरा कर लेगा, सिंपल। अब आता है दो स्टेशनों ए और बी के बीच की दूरी 800 किलोमीटर है। एक रेलगाड़ी एक्स ए स्टेशन चलना शुरू करती है और बी स्टेशन की ओर 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है और दूसरी रेलगाड़ी वाई बी स्टेशन से चलना शुरू करती है और ए स्टेशन की ओर 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है। दोनों रेलगाड़ी ए स्टेशन से कितनी दूरी पर एक दूसरे को पार करेगी, कितनी दूरी पर पार करेगी? सिंपल है, 800 है, यहाँ हम लोग 800 दे दिए, 40 और 60 को ऐड कर देंगे, ठीक है, इंटू आठ कर देंगे, ये हो गया आपको इक्वेशन, हो गया ना इक्वेशन। अब इसको हम लोग इक्वेट करके आपको आंसर आ जाएगा फोर्टी इंटू एट कितना, three twenty, three twenty kilometre आ जाएगा आंसर। सिंपल है, कोई कठिन नहीं है। अब है ऑस्ट्रेलिया ओपन 2020 का खिताब किस पुरुष ने जीता? नोवाक जोकोविच ने। और बाकी तीन जो है Rafael Nadal, Roger Federer, Leander Paes सुप्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं, लिएंडर पेस भारत के ही हैं। कर्मयोद्धा ग्रंथ के पुस्तक पुस्तक के लेखक कौन? यही हमारे नरेंद्र मोदी जी हैं पुस्तक के लेखक। पॉली उमरीगर सम्मान से किस खिलाड़ी को नवाजा गया? जसप्रीत बुमराह, आजकल काफ़ी फेमस हो गए जसप्रीत बुमराह। किस भारतीय महिला को ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया सम्मान से नवाजा गया? ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से किरण मजुमदार शॉ को नवाजा गया है, जो बायो इन्फोसिस या बायोटेक करके इनकी कंपनी जो बायोटेक्नोलॉजी से संबंधित है और काफ़ी अच्छी काम कर रही है। भारत के किस, सॉरी एक क्वेश्चन छूट गया। हाल ही में सुप्रसिद्ध खिलाड़ी कोबे ब्रायंट का निधन किस खेल से संबंधित है? तो कोबे ब्रायंट जो थे आपको बास्केटबॉल से संबंधित है, ठीक है।
भारत के किस राज्य ने Vikram Sarabhai children innovation centre स्थापित किया? तो इसका आंसर होगा गुजरात। गुजरात ने आपको Vikram Sarabhai children innovation centre स्थापित किया है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी फ्लोराइजिंग इंडेक्स, फ्लोराइजिंग इंडेक्स में भारत को कौन सा बहुत पीछे है, 131 स्थान मिला है। इस वर्ष के राष्ट्रीय दिवस का थीम, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस थीम क्या रहा? वीमेन इन साइंस थीम रहा, women in science. We think digital कार्यक्रम किस ऐप के द्वारा शुरू किया गया? ये ऐप, ये जो है फेसबुक ऐप के द्वारा शुरू किया गया। वी थिंक डिजिटल, हम लोग डिजिटल सोचते हैं, हिंदी में बोले तो। <laughs> चलिए, विश्व के सबसे कम उम्र के खिलाड़ी जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय मैच में अर्धशतक बनाया है, उसका नाम क्या है? उनका नाम क्या है? थोड़ा रिस्पेक्ट के साथ, कुशल मल्हा है, ठीक है। ये कुशल मल्हा नेपाल के हैं और इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय मैच में मनाया, कोई डोमेस्टिक क्रिकेट में नहीं मनाया, ठीक है। नेपाल के हैं कुशल मल्ला। राशिद खान अफगानिस्तान के यंग है। सुनील नारायण और Kane Williamson, Sunil Narine West Indies, Kane Williamson New Zealand, ये दोनों भी यंग है पर इनके जितना यंग नहीं है। ऑस्कर अवार्ड 2020 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे मिला? पैरासाइट को मिला। पैरासाइट की खास बात क्या है? पहली नॉन इंग्लिश फिल्म है, पहली नॉन इंग्लिश फिल्म है जिसको बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है, ठीक है। आगे बढ़ते हुए, एशियन गेम्स 2020 का आयोजक देश कौन सा है? चीन है। एशियन गेम्स 2020 का आयोजक देश, 2022 sorry. I am also digital, एक था I we think digital Facebook app द्वारा, I am also digital Bharat के किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया? केरल के द्वारा, ठीक है। और ये काफ़ी सिंपल है, दोनों ऐड प्लस माइनस करना, एक बोर्ड मास होता है, रूल आप जानते होंगे, BODMAS, bracket of division multiplication addition subtract. पहले हम लोग एडिशन ऐड ऐड को कर लेंगे, ये दोनों को ऐड कर लेंगे और ये दोनों में से इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। सिंपल है, आंसर आपको 103.72 आ जाएगा। 148 तथा 185 का लघुत्तम समावर्तन एलसीएम निकालें। एलसीएम निकालने का मैं आपको पुराने तरीके से बता देता हूँ, 148 ऐसे करेंगे 2 आ जाएगा 74, इधर आ जाएगा 2 आ जाएगा 37। 185 का करेंगे तो इसको हम लोग मान लीजिए 5 से कर देते हैं 37। अब कॉमन फैक्टर निकालेंगे तो एलसीएम हो जाएगा 37 into five into two into two, क्या हो जाएगा लगभग आपको 740 आ जाएगा और आपको 740 एलसीएम हो जाएगा। ये लंबा फॉर्मूला, अगर आप लोग कोई शॉर्टकट जानते हैं तो मुझे भी बताइएगा।
भारत में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? चोलामू झील है। चोलामू कहाँ पे है? सिक्किम। सिक्किम काफ़ी अच्छा जगह है, ठीक है, ज़रूर जाइएगा। त्रिवेणी नहर किस नदी पर बनी है? गंडक। गंडक नगर पर त्रिवेणी नहर बनी है। नीलगिरी एवं अन्नामलाई श्रेणियों के बीच केरल में स्थित दर्रे का क्या नाम है? पालघाट। चार दर्रे हैं, थाल घाट, भोर घाट, सेनेपोटा घाट, ठीक है। थाल घाट कहाँ है, भोर घाट कहाँ है? थाल घाट हो गया Mumbai Pune highway, sorry Mumbai Nagpur highway, ये मुंबई पुणे हाईवे, सेनापोटा तो हो ही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बुआ लैंड लॉक्ड देश कौन सा है? ब्राज़ील लैंड लॉक्ड है? नहीं, ब्राज़ील तो सबसे साइड में है। कौन कौन सा ओशन है, कौन सा महासागर है? अटलांटिक महासागर है। तो इसका लैंडलॉक होने का कोई चांस ही नहीं बनता है। दूसरा पाकिस्तान, भाई पाकिस्तान कहाँ से होगा? पाकिस्तान भी अरेबियन सी से टच करता है, अरब सागर से। दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका है? नहीं, दक्षिण अफ्रीका भी आपको समुद्र से टच करता है, हिंद महासागर से। मैसिडोनिया, हाँ मैसिडोनिया हो सकता है, मैसिडोनिया ही आंसर है। खैर, बर्फ गिरने के समान क्षेत्रों को दर्शाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? आइसोनेफी कहते हैं, आइसोनेफी। निम्नलिखित में से कौन सी आकृति हिमनद द्वारा निर्मित स्थलाकृति है? सर्क। सर्क सर आपको सर आपको सर बताए भी होंगे, आप लोग जाके प्लेलिस्ट में है, ज्योग्राफी के प्लेलिस्ट में आप लोग जाके देख लीजिएगा। यारदांग, छत्रकशिला, स्पीड सब बताया गया है, एक बार जाके आप ज्योग्राफी के प्लेलिस्ट में ज़रूर देखें। फ्रांस के मध्य मौसिफ मैसिफ के ठंडे ऊंचे पठार से भूमध्य सागर की ओर तीव्र गति से चलने वाली हवाएं क्या कहलाती हैं? मिस्ट्रल कहलाती है। हवाएं की कई सारे प्रकार हैं, इसमें आपको हरमट्टन है, सिरोक्को है, नॉर्वेस्टर है, मिस्ट्रल है, उसी तरह एक मिस्ट्रल है। ये आपको फ्रांस के मध्य में जो मैसिफ के ठंडे ऊंचे पठार से चलती है। ये आपको अभी नहीं बताया गया, लेकिन जल्द बताया जाएगा। आप पहले ज्योग्राफी का प्लेलिस्ट देखें, बहुत सारे क्वेश्चन ज्योग्राफी के प्लेलिस्ट में आपको नज़र आ जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सी प्रशांत महासागर गर्म गर्म जलधारा है? जलधाराओं पे ही अभी क्लासेस चल रही हैं। इसमें गर्म जलधारा सुसीमा जलधारा है, केनारी जलधारा तो आपको ये प्रशांत महासागर का है नहीं, ये अटलांटिक का है। और कैलिफोर्निया जलधारा और ओखाटस जलधारा प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा है। ठीक है, आगे बढ़ते हुए विश्व में सबसे अधिक लवणता वाली झील कौन सी है? वॉन झील है। अभी आपको सर ने कराया होगा, ओशनोग्राफी नहीं कर देखें आप लोग, ज्योग्राफी की प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देखें वॉन झील। ये सारे क्वेश्चंस करवाए गए हैं, नहीं करवाए गए हैं फिर से आप लोग कर लीजिए। लवणता का मापन कितना पर किया जाता है? हज़ार ग्राम। लवणता को जिस तरह थर्टी थ्री मान लीजिए है, ठीक है, थर्टी थ्री जीरो जीरो कुछ इस तरह से, ठीक है।
उत्तरी गोलार्ध की लवणता कितनी है? थर्टी फोर है। डिटमार महोदय के अनुसार कितने प्रकार के लवण समुद्री जल में पाए जाते हैं? सैंतालीस। ये सबका डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन सर ने किया। ज्योग्राफी वाले प्लेलिस्ट में आप लोग जाकर जरूर देखें। ओशनोग्राफी की लेक्चर्स है, ओशनोग्राफी की लेक्चर्स है, समुद्र विज्ञान, ओशनोग्राफी, हिंदी इंग्लिश दोनों आप लोग जरूर जाके देखें। भूमध्य रेखा पर लवणता कम क्यों होती है? सालों भर वर्षा के कारण, अमेजन नदी के जल के कारण, जायरे नदी के जल के कारण। ठीक है, मैं यहाँ कारण भी लिख देता हूँ आप लोग की सुविधा के लिए, कारण, ठीक है, कारण, ठीक है, इनमें से सभी इसका आंसर होगा और इसका फुल एक्सप्लेनेशन सर बता चुके हैं। विश्व के सबसे ऊंचा ज्वालामुखी ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? पहले आप बताइए विश्व की सबसे ऊंची ज्वालामुखी है कौन? तो उसका आंसर तो हो गया कोटोपैक्सी। कोटोपैक्सी किस देश में है? इक्वेडर में है। कहाँ है? इक्वेडर में है। दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? बहुत यूनिक नाम है, गोड़े कहते हैं, गोड़े। कोरोना, कोरोना एक किरीट जो है एक ही टर्म है, ये आपको सर बताएंगे। ये सोलर सिस्टम की जब पढ़ाई होगी तो कोरोना किरीट के बारे में बताएंगे। मीन, मीन कुछ नहीं है, ऐसे ही है, मीन एक राशि होती है, एक्वेरियस। दुष्ट ग्रह के नाम से कौन जाना जाता है भाई? दुष्ट ग्रह कौन है? तो दुष्ट ग्रह जो है शनि ग्रह, इसको हम लोग सैटर्न कहते हैं। सैटर्न काफ़ी यूनिक देखने में होता है सैटर्न। किस क्षुद्र ग्रह को अपनी खुली आंखों से देखा है, मतलब ऐसे आंख फैला चंद्रमा को जैसे देखते हैं उसी तरह से देख सकते हैं, तो वह है फोरवेस्टा। ठीक है, सॉरी, हाँ, इसका आंसर फोरवेस्टा होगा, सीरस गलती से लग गया था, फोरवेस्टा होगा इसका आंसर। ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित दोलन सिद्धांत पल्सेटिंग थ्योरी किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो पल्सेटिंग थ्योरी जो था वो डॉक्टर एलन संडेज के द्वारा प्रतिपादित किया गया था, एलन संडेज। ठीक है, केपलर्स लॉ ऑफ मोशन तो आप सुने ही होंगे। भारत का मानचित्र सर्वप्रथम किसने बनाया था? काफ़ी यूनिक बात है, भारत का मानचित्र बनाया था किसी विदेशी ने जिनका नाम है एनबीले। और टॉलमी, कांट और रीटर के बारे में आप सब जानते होंगे, नहीं जानते होंगे तो जब गैलेक्सी के बारे में पढ़ाया जाएगा आपको ज़रूर बता दिया जाएगा। ठीक है, आप घबराएं नहीं। जनगणना 2011 के अनुसार न्यूनतम लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है? न्यूनतम लिंगानुपात मतलब प्रति हजार पुरुष में, प्रति हजार पुरुष में महिलाओं की संख्या कितनी है? तो ये एक लमसम हरियाणा में आठ सौ चौंसठ के करीब है। ठीक है, एक लमसम है, आगे पीछे हो तो मुझ मुझ पर चिल्लाइएगा मत। ठीक है, हरियाणा है। और केरल में सबसे ज़्यादा लिंगानुपात है, वहाँ एक हज़ार से अधिक है, वहाँ पे लगभग एक हज़ार सोलह महिलाएं हैं प्रति एक हज़ार पुरुष पे। ठीक है ना। बिहार और मिजोरम का ठीक है नौ सौ के आसपास है।
बुक्सा बाघ अभयारण्य किस राज्य में अवस्थित है? वही रॉयल बंगाल टाइगर का रॉयल बंगाल टाइगर, पश्चिम बंगाल। अंगामी जनजाति भारत के किस राज्य में पाया जाता है? अंगामी मणिपुर। रेलवे निर्माण की इकाई भारत वैगन एंड इंजीनियरिंग कहाँ स्थित है? काफ़ी यूनिक क्वेश्चन है, कभी नहीं पूछा गया लेकिन अब पूछा जा सकता है। मुजफ्फरपुर में स्थित है। Diesel locomotives and works Banaras में स्थित है। उसी तरह आपको मुजफ्फरपुर में भारत वैगन एंड इंजीनियरिंग है। विश्व नमक उत्पादन में भारत का क्या स्थान है? तृतीय। पहला कौन है? चीन। सब सब ये पूछा पहला कौन है? चीन। कुछ नहीं आया पहला में चीन ही मार दीजिएगा। और द्वितीय कौन है? अमेरिका, ठीक है। और तृतीय कौन है? भारत। बस समझिए विश्व में तीन ही राष्ट्र, चीन, भारत, अमेरिका, यही तीनों चला रहे हैं सब कुछ, ये समझिए। भारत का कौन सा राज्य टीन अत्यधिक मात्रा में पाई जाती है? छत्तीसगढ़ में है। छत्तीसगढ़ में टीन सबसे ज़्यादा पाई जाती है। अकाल की जानकारी देने वाला अभिलेख कौन सा है? सोहगौरा अभिलेख है। सोहगौरा अभिलेख में मात्र अकाल के बारे में बताया गया है। नीति सार के लेखक कौन है? नीति सार के लेखक कामंदक हैं, ठीक है। हुएनसांग की जीवनी किसने? भाई हुएनसांग हर्षवर्धन के काल में आए, काफ़ी फेमस हुए, ठीक है। लेकिन हुएनसांग की ही जीवनी किसे? तो उनके एक बहुत ही काफ़ी करीबी मित्र थे जिनका नाम था हुली, उन्होंने ही हुएनसांग की जीवनी लिखी। तो समझिए एक तरह से इन्होंने हर्षवर्धन के बारे में भी लिख दिया, ठीक है। आगे बढ़ते हुए, सिंधुकालीन शहर आलमगीरपुर के उत्खननकर्ता कौन है? ये जो चारों नाम मैंने दिया है, चारों सिंधुकालीन शहरों के उत्खनन करता रहे हैं, जिनमें आपको आलमगीरपुर का यज्ञदत्त शर्मा रहे हैं, ठीक है। एशियाटिक सोसाइटी का स्थापना कब हुई? काफ़ी सिंपल है ना, सत्रह सौ चौरासी में थे। किसके द्वारा? आप बताइए किसके द्वारा? दादाजी कोंडदेव किस मराठा सरदार के संरक्षण करते एवं गुरु थे? छत्रपति शिवाजी, ठीक है, छत्रपति शिवाजी के गुरु थे। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष सदस्य अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? राज्यपाल को अपना त्यागपत्र देते हैं। भारत के किस राज्य में मुख्य महिला मुख्यमंत्री नहीं बनी? किसमें नहीं बनी? महाराष्ट्र। तमिलनाडु में बनी है? हाँ, जयललिता। राजस्थान में हाँ, वसुंधरा राजे। उत्तर प्रदेश हाँ, मायावती। महाराष्ट्र नहीं भाई, कोई नहीं बनी है। रिया चक्रवर्ती नहीं बनेगी, घबराइए मत। जम्मू कश्मीर की सदर रियासत पदनाम कब बदल कर राज्यपाल कर दिया गया? जम्मू कश्मीर पे तीन चार लेक्चर्स दिया गया, आप लोग जाकर प्लेलिस्ट में जरूर देखें। पॉलिटिकल साइंस के प्लेलिस्ट में उन्नीस सौ पैंसठ में सदर रियासत हुआ था।
उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार को घटाने बढ़ाने का अधिकार किसे है? संसद को, ठीक है। भारत के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो कौन करेगा? राष्ट्रपति ही ना करेगा। सब चीज़ तो राष्ट्रपति ही करते हैं, वो भी राष्ट्रपति करते हैं। भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? पंद्रह थी। किस अधिनियम की प्रमुख विशेषता प्रांतीय स्वायत्तता थी? 1935 भारत शासन अधिनियम, 1935 भारत शासन अधिनियम, ठीक है, भारत शासन अधिनियम मील का पत्थर था, एकदम मील का पत्थर। भारत की संविधान सभा किस अनुसार गठित की गई? कैबिनेट मिशन योजना, कैबिनेट मिशन योजना 1946, 1946। आगे बढ़ते हुए किस अनुच्छेद के तहत अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास? अनुच्छेद 248 के तहत। और last but not the least, आय वृद्धि, आय वृद्धि, आय वृद्धि, सॉरी, आय विधि से राष्ट्रीय आय का आकलन करते समय निम्नलिखित में से किसको शामिल नहीं किया जाता? अवितरित आय को शामिल नहीं किया जाता, ठीक है, वो थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक था, अवितरित आय को शामिल नहीं किया जाता, ठीक है। तो इस तरह हम लोग का daroga का चौथा सेट दिया गया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारे test का लिंक मिल जाएगा। मेरा आप लोगों से यही अनुरोध है कि जाकर test दे, मार्क्स देखें कितने मार्क्स आए नहीं आए। और ऐसे और test सीरीज़ के लिए हमारे नंबर nine three three four two zero पे आप लोग nine three three four two zero three five nine two पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। कोई और test सीरीज़ ज्वाइन करना हो तो daroga, B P S C, U P S C, B S S C mains, सारे तरह के test सीरीज़ चल रहे हैं, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो लेक्चर्स देखना हो आप यूट्यूब पे देख सकते हो। मेरा बस यही अनुरोध है कि आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अधिक से अधिक मात्रा में करें, ठीक है। और चलिए मैं फिर आऊँगा दूसरे test और करंट अफेयर्स के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।